नमस्कार जी। तो आज का ये वीडियो पूरा का पूरा मेरी पहली किताब Nightmare के नाम। जब से ये किताब मार्केट में आई तब से हजारों क्वेश्चंस मेरे से पूछे गए हैं कि ये किताब किस पे है, क्या कैसे लिखते हैं, कैसे छपवाई और इसकी स्टोरी क्या है। तो मुझे लगा कि क्यों ना एक इस पे अलग से डेडिकेटेड पूरा पूरा वीडियो बनाया जाए। तो आज ये पूरा वीडियो इसी पे होगा और मैं इसी बताने के साथ साथ जितने भी मुझे क्वेश्चंस पूछे थे मैं उनका एक कलेक्टिव रूप बना के उन क्वेश्चंस का आंसर देते हुए मैं इस किताब को पूरा बताऊंगा। तो आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। और सबसे ज़्यादा मेरे से एक ही क्वेश्चन पूछा गया कि ये किताब किस टॉपिक पे है। तो मैं उन सबको बताना चाहता हूँ कि ये किताब एक मेडिकल कोचिंग लाइफ पर आधारित है, जहाँ पर एक लड़का जिसका नाम रोहित होता है वो गांव से शहर आता है एक सपना लेके। सपना ये कि डॉक्टर बनना है, और उसी सपने को साकार करने के लिए वो एक छोटी मोटी कोचिंग ज्वाइन करता है, साल दर साल कोचिंग में तैयारी करता है, पढ़ाई करता है, लेकिन सिलेक्शन नहीं हो पाता है। तो फिर दूसरी साल तैयारी करता है, इसी तरीके से दो साल, तीन साल, चार साल, इसमें टोटल चार साल की कहानी है। और वो चार साल तक मेडिकल की कोचिंग करता है और उसी बीच में क्या उसको परेशानी आती है, जैसे फैमिली प्रॉब्लम आती है, पैसों की प्रॉब्लम आती है। एक ये जो रोहित नाम का लड़का है ये फार्मर बैकग्राउंड से होता है, तो ऑब्वियसली एक फार्मर को चार साल तक अपने बेटे को बारहवीं के बाद कोचिंग करवाना मेडिकल की बहुत मुश्किल काम होता है। तो वो कैसे इन मुश्किलों से सामना करता है और फाइनेंशियल हो गया, और जैसा ये जिसमें एज होती है जो ट्वेल्थ के बाद टीनेजर जिसे कहते हैं, उस एज में मोस्टली क्या होता है कि जो लड़के होते हैं या लड़कियां होती है, कोई भी हो सकते हैं, तो मतलब वो एक उनका उस एज में ना भटकने की एक संभावना रहती है। तो मैंने थोड़ा वो भी एक दृष्टिकोण डाला है कि किस तरीके से जो ये लड़का है वो भटक जाता है, एक लड़की से प्यार हो जाता है और उसका एक दो साल वो ज़्यादा पढ़ नहीं पाता है, डिस्ट्रैक्शन आ जाता है, तो एक दो साल इसमें निकल जाता है। फिर जिससे तैयारी करता है तो कुछ गवर्नमेंट की कमियों की वजह से भी और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हुई है, तो वो भी मैंने डिस्क्राइब करी है, जैसे कि एग्ज़ाम कैंसिल हो जाना और अच्छी खासी तैयारी होने के बाद भी एग्ज़ाम कैंसिल हो जाता है। तो ऐसे कुल मिला के ये पूरा इस कहानी का सार टाइप क्या है। और साल दर साल जो रोहित ने जिस सपने के लिए तैयारी करी है वही सपना अब उससे डरने लग जाता है, मतलब उस वो एक सपना Nightmare की तरह लगने लगता है। तो उसी पे आधारित मैंने इसका नाम भी Nightmare रखा है। ये कोई भूतिया टाइप की कहानी नहीं है, ये एक ड्रीम, एक पैशन, एक क्रेजीनेस की, एक पागलपन की कहानी है। ये है Nightmare के बारे में। तो दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन मुझसे सबसे ज़्यादा ये पूछा गया है कि इसका नाम Nightmare क्यों है, क्या ये Horror story है? तो मैं बताना चाहता हूँ कि ये Horror story नहीं है।
इसका नाम भले ही हॉरर टाइप का हो Nightmare, वैसे ही Nightmare के नाम से बहुत सारी हॉरर स्टोरीज आ चुकी है, बट ये कोई हॉरर नहीं है, ये एक तरह से नॉन हॉरर है, मतलब एक मोटिवेशनल स्टोरी है। और मोस्टली ये जो कोचिंग्स में तैयारी करते हैं, जैसे आईआईटी की हो, मेडिकल की हो, और और भी बहुत सारे जो कोचिंग में तैयारी करते हैं किसी भी एग्ज़ाम की, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की, तो उनके हिसाब से ये काफ़ी उनके लिए उनको टारगेट करते हुए मैंने लिखी है। तो अगर आप पढ़ना चाहते हो तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्या आपकी किताब किसी की रियल स्टोरी है? आपको ये किताब लिखने का आइडिया कहाँ से आया? आ, इस क्वेश्चन का आंसर कैसे दूँ? वैसे तो ये पूरी तरीके से रियल भी नहीं है और ना ही पूरी तरीके से fictional है, बट हाँ ये किसी की इंस्पायर्ड, किसी की ट्रू लाइफ पर बेस्ड ज़रूर है और हंड्रेड परसेंट ये किसी एक ही नहीं है, बहुत सारे अलग अलग करेक्टर जो मैंने खुद भी तैयारी करी थी मेडिकल की दो साल की, तो मैंने और बहुत सारे करेक्टर्स देखे थे, तो उनको देख के सारे जो अलग अलग करेक्टर्स के जो जो कर, मुझे सही लगा वो मैंने एक में डाला। और तो इस इस हिसाब से आप कह सकते हो कि ये fictional भी पूरी नहीं है तो रियल भी किसी पे रियल स्टोरी भी पूरी नहीं है। और अगर किताब लिखने का आइडिया की बात करें तो मुझे वैसे लिखने पढ़ने का शुरू से शौक था और मैंने सोचा था कि कुछ मुझे लिखूंगा ज़रूर। तो जब मैं मेडिकल की कोचिंग कर रहा था वहाँ तो लाखों स्टूडेंट्स कोचिंग करते हैं, हाँ, उनकी हर एक स्टूडेंट की अपनी अलग अलग स्टोरीज होती है, उनकी फैमिली की स्टोरी होती है, पास्ट फ्यूचर जो भी कहो, मतलब हर एक स्टोरीज डिफरेंट होती है। तो मुझे उस टाइम लगा कि क्यों ना इसी में से कुछ एक स्टोरी निकाल के लिख दूं। तो उसी में से ये आइडिया मुझे उसी टाइम आ गया था छः साल पहले कि एक इस तरह की स्टोरी लिखनी चाहिए, और फिर वहीं से मैंने ये लिखना स्टार्ट किया था। थोड़ा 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 रोज़ लिखता था। तो कुछ कुल मिला के इसका आंसर ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपने किताब कैसे छपवाई और खर्चा कितना आया? तो मैं बताना चाहता हूँ कि किताब कैसे छपवाई, इस ये तो बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। वैसे लिखने से ज़्यादा प्रॉब्लम अपन, अपन को लगता है कि लिखने से ज़्यादा प्रॉब्लम छपवाने में आती है, बट ऐसा नहीं है। और काफ़ी लोगों ने ये चीज़ पूछी है कि आपने किताब कैसे छपवाई, मैं भी लिखना चाहता हूँ, मैं भी पब्लिश करवाना चाहता हूँ, आप मुझे कोई बताओ, टिप्स दो। तो कोई टिप्स विप्स नहीं है मैं, लेकिन हाँ मैं इस पर एक डेडिकेटेड अलग से वीडियो बनाऊंगा कि आप कोई किताब लिख रहे हो या लिखी है और उसको पब्लिश कैसे करना चाहते हो, क्या आप में किस चीज़ का डर है कि कोई मेरी स्टोरी चुरा न ले, ऐसा है वैसा है। तो ऐसी कोई जो बातें होगी वो मैं एक अलग वीडियो में बात करूंगा। आज मैं पूरी की पूरी बातें मैं सिर्फ इसके बारे में करूंगा और मैं जो जल्द से जल्द एक वो वीडियो भी बना के डालूंगा कि आप किताब कैसे पब्लिश कर सकते हो, कौन कौन से पब्लिशर्स हैं इंडिया में, कौन से हिंदी के, कौन से इंग्लिश में। तो स्टे ट्यून।
और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये कि मुझे भी किताब लिखनी है, मुझे टिप्स दे दीजिए। तो इस क्वेश्चन का मेरे पास कोई आंसर नहीं है, क्योंकि मैं इतना बड़ा बना नहीं कि मैं लिखने की टिप्स दूं। मुझे, मैं खुद सीख रहा हूँ। अभी तो मैंने फर्स्ट लिखी, इसमें भी बहुत सारी गलतियाँ होगी, मुझे समझ में नहीं आती होगी। जो बड़े होंगे, जो समझदार होंगे, जो बहुत सारी किताबें पढ़ी होगी, तो काफ़ी गलतियाँ भी निकलेगी। लेकिन मैं बस इतना ही कह सकता हूँ कि अगर आप में लिखने का वो है ना, तो किसी के टिप्स नहीं लोगे, क्योंकि अभी तो मैं सीख रहा हूँ, मुझे खुद भी नहीं पता कि क्या कैसे लिखते हैं। ठीक है, मैं जैसे ये लिखी अपनी, ऐसे ही जो थॉट्स आते गए और भी दूसरी किताबें पढ़ता गया तो उनको भी देख के थॉट्स आते गए, वैसे लिखता गया। और मेरा तो एक ही रिक्वेस्ट है कि आप बस लिखते रहो, जो भी मर्जी करे लिखते रहो, आप आपकी अपनी एक स्टाइल फॉलो करो और ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ो। जब ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ोगे तो ये क्वेश्चन अपना आप ही ख़त्म हो जाएगा कि कैसे लिखते हैं। क्योंकि अगर लिखने का शौक़ है ना, तो किसी के टिप्स की ज़रूरत भी नहीं होती है। मैंने सच में किसी से टिप्स नहीं ली थी कि कैसे लिखते हैं, मैं बस पढ़ता गया और लिखता गया, पढ़ता गया और लिखता गया। किताबें ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ोगे तो अपना आप ही ये क्वेश्चन ख़त्म ही हो जाएगा। और अगर आप ये पूछ रहे हो तो आपको सच में किताबें पढ़ने की ज़रूरत है, उसके बाद ही आप लिखने की सोचना। ये कड़वा हो सकता है बट ये सच है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये किताब क्या स्टूडेंट के लिए है या किसी कोई टारगेट ऑडियंस के लिए है या किसी बड़ों के लिए है। तो मैं इस क्वेश्चंस का आंसर देना चाहता हूँ कि जब मैंने लिखी थी तो यही सोच के लिखी थी कि ये कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करेंगे उनके लिए ज़्यादा काम की रहेगी। लेकिन हाँ, उनकी तो है ही, बट उनके लिए भी ज़्यादा ज़रूरी भी है, ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो सकती है जो आ, किसी अपने पास्ट में तैयारी कर रखी हो किसी भी एग्ज़ाम की, चाहे वो अभी मेडिकल कॉलेज में हो या अभी डॉक्टर हो, किसी मेडिकल कॉलेज की जाने के लिए तैयारी कर रखी हो, कोचिंग कर रखी हो, या अभी कोई आईआईटी की तैयारी पहले कर रखी हो, अभी आईआईटी में हो, इस हिसाब से जिस जिसने भी कोचिंग करी है उस हिसाब उसके उसकी लाइफ पे भी उनको लग सकती है कि हाँ यार ये तो सच में अपने साथ भी ऐसा हुआ था। तो मैं तो एक ही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप सभी पढ़िए, इसमें कोई वो नहीं है। बट हाँ, स्टूडेंट हो और अगर आप तैयारी कर रहे हो तो सबसे पहले रिकमेंड करूंगा कि आप पढ़िए इसको, बहुत अच्छी लगेगी आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपकी Nightmare हिंदी में ही क्यों है, इंग्लिश में क्यों नहीं है? तो मैं उसका आंसर यही देना चाहता हूँ कि अभी मैंने ये हिंदी में लिखी है, जल्द से जल्द इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन भी आएगा। अभी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि कोई ढंग का ट्रांसलेटर मिल जाए, और अभी तो मैं खुद ही इतना बड़ा नहीं हूँ, इतने पैसे नहीं है कि ज़्यादा पैसे जो बड़े बड़े ट्रांसलेटर है जितने मांगते हैं उतने मैं नहीं दे सकता। तो मैं कोई दोस्त को ही ढूंढ रहा हूँ कि कोई अगर कर ले तो जो छोटा मोटा जो खर्चा होगा वो बात कर लेंगे। और अगर आप जो ये वीडियो देख रहे हो और आप में से कोई ये ट्रांसलेट कर सकते हो हिंदी से इंग्लिश में, तो मैं आपको भी वेलकम करता हूँ। आप कमेंट में अपना नाम दे दीजिए या मुझे Instagram, Facebook कहीं पे भी, या फिर मेरे मुझे मेल कर दीजिए, कहीं पे भी आप मुझे कांटेक्ट करके मुझे बता सकते हो कि हम इसको ट्रांसलेट कर सकते हो। आएगी जल्द से जल्द, इंग्लिश में भी लाऊंगा क्योंकि पढ़ने वाले दोनों में हैं, इंग्लिश में भी पढ़ते हैं। कुछ लोग होते हैं जो हिंदी नहीं समझ पाते, जैसे बंगाल के हैं, साउथ साइड के हैं, मेरे काफ़ी दोस्त हैं उस साइड के भी, वो हिंदी में नहीं पढ़ पाते हैं। तो मैं उनके हिसाब से सोचा है कि इंग्लिश में लाऊंगा तो आएगी, इंग्लिश में आएगी, इंतज़ार करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अब तक कितनी कॉपी बिक चुकी है। ये क्वेश्चन ना सबसे ज़्यादा वो लोग पूछे हैं जिन्होंने अभी तक खरीदी भी नहीं है। तो एक्चुअली अभी कोई वैसा इसका कोई करेक्ट मेरे पास डिटेल है नहीं, ये पब्लिशर के पास है, वो जल्द से जल्द डिटेल भेज देंगे तो पता लग जाएगा कि कितनी कॉपी बिक चुकी है। परंतु हाँ, अभी मेरे पास कोई डिटेल नहीं है इसकी, लेकिन हाँ ज़्यादा भी नहीं बिकी है, फर्स्ट कॉपी है। मुझे जो जो लोग आसपास के दोस्त वगैरह हैं वो ही खरीदे हैं। कुछ लोग होंगे जिनको मुझे नहीं लगता कि कोई अनजान लोग खरीदे होंगे, और ख़रीदी हैं तो मेरे दिल से शुक्रिया, और दोस्तों को खास करके शुक्रिया, क्योंकि दोस्त लोग ही आज आज अगर मेरी ये किताब अगर कोई बिका बिका बिक रही है, कोई अनजान लोग खरीद रहा है, तो वो कोई ना कोई दोस्त के थ्रू रिकमेंड हो रही कि मेरे दोस्त ने लिखी है, आप प्लीज़ खरीदो। तो मैं सच में दिल से शुक्रिया कर रहा हूँ कि आप मेरे साथ इस तरीके से बने हुए हैं और और भी साथ दीजिए। अभी ये किताब ऐसे ज़्यादा क्या बताऊँ, ज़्यादा बिकी तो है नहीं, बट हाँ मेरी एक ही अनुरोध, रिक्वेस्ट जो समझो कि प्लीज़ बुक ऑर्डर करिए, आपको बहुत अच्छी लगेगी। आ, मतलब बहुत सिंपल लैंग्वेज में है, पाँच आप एक ही सीटिंग में ख़त्म कर सकते हो, पाँच छः घंटे में ख़त्म हो जाएगी। बहुत सिंपल लैंग्वेज में, हिंदी में आप आराम से, अगर हिंदी समझ रहे हो तो बड़े आराम से। और मैंने कोई टफ वाली हिंदी नहीं लिखी है जो आज के आज आज के टाइम में जो चलती है ना नई वाली हिंदी, तो मैंने उसी वे में लिखा है कि अपन जो बोलचाल की भाषा में जैसा आता है उसी तरीके से मैंने हिंदी लिखी है। तो मेरी एक ही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप इसको ख़रीदिए, ये जब अच्छी बिकेगी तो मुझे दूसरी कॉपी लिखने का भी मुझे मोटिवेशन मिलेगा। तो आप प्लीज़ ख़रीदिए। मैं डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक भी दे दूंगा, Amazon पे उपलब्ध है ये, Flipkart पे भी वहाँ अवेलेबल है। और वैसे ये जहाँ से ये पब्लिश हुई है Rajmangal Publisher से, ये वहाँ पे भी अवेलेबल है, उसकी साइट पे भी अवेलेबल है। अभी कोरोना की वजह से ऑफलाइन तो है नहीं, बट हाँ जल्द से जल्द ये भी कोशिश करेंगे कि बुक स्टोर पे भी अवेलेबल हो, बस ये कोरोना ख़त्म हो जाए, होप सो। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Nightmare को लिखने में कितना समय लगा। तो इसका आंसर है कि वैसे मैंने डेडिकेटेड कोई टाइम नहीं दिया इसको कि मैंने फिक्स पूरा का पूरा टाइम इस पे ही झोंका, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैंने अपनी कॉलेज टाइम में पूरा फर्स्ट ईयर से लगा के फोर्थ ईयर तक मैंने हर रोज़ थोड़ा थोड़ा लिखता था। तो ऐसे तो चार साल लगे लिखने में, बट मैंने डेडिकेटेड टाइम नहीं दिया कि मेरे को बुक लिखनी है लिखनी है। मैं आराम से लिखता था, मुझे अच्छा लगता था तब लिखता था, कोई ज़रूरी नहीं कि हर रोज़ लिखता था। और हाँ, लेकिन स्टोरी मेरे दिमाग में पहले से एक शॉर्ट स्टोरी इसी की मुझे कवर दिमाग में थी, तो मैं उसको एलिबरेट करते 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 लिखता गया। और बस ऐसे ही कहूँगा कि चार साल लगे, बट हाँ डेडिकेटेड टाइम नहीं लगा है। और बाद में जब पूरी हाथ से लिखता हूँ मैं, तो पहले हाथ से पूरी हो गई, उसके बाद मैंने इसको टाइपिंग करना स्टार्ट किया, प्रूफ रीड करी, दोस्तों को और एक दो जनों को पढ़ाई। तो इस तरीके से छः महीने ये लगे थे। तो आप देख सकते हो साढ़े चार साल के आसपास लगा था। लेकिन हाँ डेडिकेटेड टाइम नहीं था। अगर आप प्योरली टाइम दो तो मुझे लगता है कि छः महीने भी सफिशिएंट हो जाएंगे इसको लिखने में। और मैंने तो बड़ी सिंपल लिखी है, सच बताऊं बड़ी सिंपल लिखी है, नॉर्मल। आप कहीं पे भी आराम से बैठे बैठे पढ़ोगे, कहीं पे भी दिमाग पे जोर नहीं आएगा, मस्त रिलैक्स होके पढ़ोगे, मज़ा आएगा, इतना मेरा विश्वास है। आप बस खरीदिए और पढ़िए। और, और कोई क्वेश्चन तो वैसे है नहीं, ख़त्म हो गए, बट हाँ मेरी रिक्वेस्ट है प्लीज़ आप इसको ख़रीदिए, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और हाँ मुझे प्लीज़ बताना कि कैसी लगी आपको, कैसी लगी अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ी है तो। और अगर पढ़ी है तो Amazon पे रिव्यू ज़रूर देना और मुझे बताना ज़रूर कि मैं कैसी लिखता हूँ और मुझे क्या इम्प्रूव करना चाहिए। मैं और लिखूँगा, बुक और भी आएगी। मैंने अभी जस्ट जैसे लॉकडाउन में दूसरी बुक लिखी थी, लेकिन सोचा कुछ और इम्प्रूव करूँगा तो उसको वहीं स्टॉप करके और दूसरी अलग टाइप की बुक्स पढ़ रहा हूँ। तो होप सो कि अगले साल या फिर उससे अगले में ले आऊँगा दूसरी बुक, लेकिन तब तक आप मुझे इसको, इस वाली बुक का प्यार दीजिए, ये मुझे बहुत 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 अच्छा लगेगा। और नेक्स्ट बुक तो आ ही रही है, वो आएगी जब देखेंगे और बात करेंगे उसके बारे में। Thank you. जय हिंद, जय भारत।